Hello everyone, welcome to Brahmi academy. आज का हमारा टॉपिक है यूनिट 9। ये जो कंप्यूटर वाला आपका सेक्शन है उससे रिलेटेड हम अलग-अलग यूनिट का रिवीजन कर रहे हैं अपनी 20 के सीरीज के अंतर्गत। यूनिट 1, यूनिट 6, यूनिट 9, जितनी भी नई यूनिट हैं, यूनिट 10 आपकी, सबका हम रिवीजन कर रहे हैं। तो आज आपकी बारी है यूनिट 9 की। यूनिट 9 में मैंने आपको बताया है, जब मैंने डिटेलिंग बताई है, मैंने आप एक, आपको एक चीज बताई है कि यहाँ पे जो क्वेश्चन है रोबोटिक्स से हो गए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से हो गए और आपके इलेक्ट्रॉनिक्स वाले पोर्शन से हो गए, कभी-कभी काफी कठिन क्वेश्चन आ जाते हैं जो किसी से नहीं बनते, तो उसके लिए आपको घबराना नहीं है। आपको उन सारे क्वेश्चंस पे फोकस करना है जो सबसे बनते हैं और आपसे भी बनने चाहिए। तो हम रिवीजन करेंगे। मैंने इस पूरी सीरीज में आपको हर एक टाइप के क्वेश्चन रखे हैं, मतलब यहाँ पे आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी क्वेश्चन मिलेगा, रोबोटिक्स का भी क्वेश्चन मिलेगा, कंप्यूटर के भी क्वेश्चन मिलेंगे, साइबर क्राइम वाले क्वेश्चन भी मिलेंगे। काफी अच्छा आपको लेक्चर लगेगा, लास्ट तक जरूर देखना है और पसंद आए तो लाइक पहले से ही करके बैठ जाना है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर जरूर करना है क्योंकि बहुत अच्छा ये आपका लेक्चर होने वाला है। किस कृत्रिम बुद्धि, किससे कृत्रिम बुद्धिमत्ता का जनक कहा जाता है? Who is called father of artificial intelligence? अच्छा, ये क्वेश्चन जो है आपका पूछा जा चुका है और इससे ये पता चलता है कि चाहे फादर ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स हो, father of computer science, father of robotics, हर चीज आपको पढ़नी है क्योंकि क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। तो सेम पैटर्न के जो क्वेश्चन है वो तो आपसे फिर बनने ही चाहिए। तो याद रखिएगा, अगर हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करें तो इसके फादर पप्पा जी कौन है? ये हैं आपके जॉन मैकार्थी जी, ठीक है। तो यहाँ याद रखिएगा आप जॉन, जॉन से आप अगर मूवीज वगैरह में इंटरेस्टेड हैं तो जॉन अब्राहिम से भी कर सकते हैं, है ना। तो ये हमारे जॉन से रिलेट हो जाएगा, जॉन, जॉन या फिर जान, आजकल की हर चीज की जान है, कंप्यूटर की जान, जितना भी आप स्मार्टफोन, सबकी जान क्या है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अगर एआई नहीं होगा तो आपका कोई भी जो डिवाइस है अच्छे से काम नहीं करेगा। मतलब और ज्यादा एडवांस बनने के लिए सबकी जान क्या है? सबकी जान है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो आप जॉन मैकार्थी उससे रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। याद रखिएगा ये क्वेश्चन आपका पूछा जा चुका है, तो ऐसे क्वेश्चन आपको फिर उसी पैटर्न में जरूर पढ़ने हैं अच्छे से, ठीक है। आईटी अधिनियम 2000 में महत्वपूर्ण अवधारणा को पेश किया गया है। Which important concept has been introduced in IT act 2000। जब आपका चेंज नहीं हुआ था सिलेबस, तब ये 2000 वाला एक्ट जो है वो पूरा का पूरा पढ़ना पड़ता था अच्छे से। अब क्या है, इसमें आपको मेन मेन चीजें पढ़नी है क्योंकि प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे सबसे पहले सर्टिफाइंग अथॉरिटी, प्रमाणित करने वाला प्राधिकरण, ये होता है क्या। फिर डिजिटल सिग्नेचर के बारे में लिखा हुआ है यहाँ पे, उसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड, उसके अलावा उपरोक्त सभी। तो आपका जो आंसर है कि आईटी एक्ट 2000 में क्या-क्या चीजें इंक्लूड हैं, तो याद रखिएगा ये आपके ऑल ऑफ द अबव है क्योंकि ये सारी चीजें इंक्लूड हैं इसमें।
उसके अलावा जैसे मान लीजिए हम आईटी एक्ट, हमने क्यों एक्ट बनाया है, क्योंकि जितना भी है डिजिटली उसको रेगुलेट करने के लिए अधिनियम हमने बनाया है ना। तो यहाँ पे जितना भी चीज है, चाहे हम साइबर क्राइम की बात करें, साइबर क्राइम से रिलेटेड वहाँ पे क्या चीजें हो सकती हैं, यहाँ पे एक ट्रिब्यूनल भी बनाया गया है, ठीक है। आप कंप्लेन कहाँ पे करेंगे अगर आपको कोई ऑनलाइन प्रॉब्लम आ रही है। मान लीजिए आजकल वैसे भी ऑनलाइन लेन देन चल रहा है, है ना, आपने ऑनलाइन कोई चीज कहीं से की, कुछ मंगवाया, आपको प्रॉब्लम आ गई, आप कहाँ पे जाएँगे। तो ये सारी चीजें जो है किसमें ली हुई हैं आपके आईटी एक्ट 2000 में। तो यहाँ पे सर्टिफाइंग अथॉरिटी होगी होगी, डिजिटल सिग्नेचर आपने मतलब डिजिटल सिग्नेचर के थ्रू आप क्या करते हैं, प्रमाणित करते हैं, कोई भी अगर डेटा आता है, कोई भी आपके पास, अ, प्रमाण आता है उससे रिलेटेड, तो यहाँ पे याद रखना है आपको डिजिटल सिग्नेचर जो है होगा ही होगा। फिर इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड, आपका जितना भी इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड है, चाहे वो ऑनलाइन हो, चाहे आपके किसी और फॉर्म में हो, पेन ड्राइव में हो, नेटवर्क में हो, सारी चीजें किसमें आएँगी, आपके इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड वाली आईटी एक्ट के अंदर आएँगी, है ना। तो याद रखिएगा आईटी एक्ट के अंतर्गत आपको दिमाग में क्या रखना है, जैसे मान लीजिए आपने पूरा एक्ट नहीं पढ़ा तो दिमाग में क्या रखना है, जितनी भी चीजें हैं हमारी आईटी से रिलेटेड जिसमें दिक्कत आ सकती है, जैसे साइबर क्राइम हो गया कुछ, या उससे रिलेटेड अगर हम कोई लेन देन कर रहे हैं ऑनलाइन, तो कोई भी चीज है किसमें आएगी आपके, जैसे इसमें हम लेन देन की बात भी करें, लेन देन इलेक्ट्रॉनिक लेन देन की बात करें डिजिटली, तो आपका आईटी एक्ट उसमें लगेगा, ठीक है। तो जितना भी अगर इसके अलावा भी कोई ऑप्शन आता है तो आराम से आप पढ़ के उसको सॉल्व करिएगा, जरूरी नहीं है कि मतलब आपको हर चीज याद ही हो, समझ के भी करना है एलिमिनेशन मेथड के थ्रू, ठीक है। एक ईमेल जो एक स्रोत से उत्पन्न दिखता है परंतु वास्तव में दूसरे से भेजा गया है, An email that appears to originate from one source but it actually sent from another, ये क्या कहलाता है? ये भी क्वेश्चन आपका प्रीवियस ईयर का ही क्वेश्चन है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये भी आपके पीवाईक्यू प्रीवियस ईयर का ही क्वेश्चन है। अब इसमें जो है आपको ये पता होना चाहिए, छोटी-छोटी आपके डिफरेंसेस है स्पूफिंग और फिशिंग में। आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पे हम जो बता रहे हैं कि यहाँ पे अपीयर हो रहा है, ओरिजिनेट हो रहा है किसी और सोर्स से, लेकिन सेंट फ्रॉम अनदर। तो यहाँ पे जैसे मान लीजिए आपके पास कोई मेल आया, वहाँ पे लिखा हुआ है अमेज़न, लेकिन एक्चुअल में अमेज़न का वो नहीं है, वो किसी और का मेल है। तो यही आपसे पूछा हुआ कि ये कहलाता क्या है, स्पूफिंग, स्पैमिंग, फिशिंग और स्निफिंग। याद रखिएगा ये कहलाता है आपका स्पूफिंग। स्पूफिंग मतलब किसी और का डेटा निकालना, लेकिन अपने आप को कुछ और दिखा के। जैसे ईमेल आया तो ईमेल जो आया आपके पास तो वो दिख रहा है अमेज़न का, लेकिन एक्चुअल में वो किसका है, किसी और, मतलब साइबर क्राइम करने के लिए किसी और ने भेजा है। तो यहाँ पे आइडेंटिटी जो है वो चेंज करके भेजी जाती है, ठीक है। यहाँ पे आइडेंटिटी क्या हो गई है, चेंज करके भेजी गई है, ठीक है, चेंज करके भेजा गया है।
मतलब आपको ऐसा लगेगा कि ओरिजिनल पर्सन ने भेजे, तो ओरिजिनल पर्सन की क्या करके यहाँ पे आइडेंटिटी लेके आपको भेजा जाता है, ठीक है। ये हो गया आपका स्पूफिंग। ये क्वेश्चन आपका सीधे ऐसे ही पूछा गया था, ईमेल एक स्रोत से उत्पन्न दिखता है लेकिन वास्तव में दूसरे से भेजा गया होता है। तो ऐसा ही किसी भी चीज में लागू होगा कि वो लगेगा कि किसी मतलब रियल ऑथेंटिक सोर्स से आ रहा है लेकिन किसी और सोर्स का होगा या किसी और ने भेजा होगा। अगर बात करें स्पैमिंग की, तो वैसे भी आप स्पैम वर्ड बहुत ही देखते हैं, है ना। जैसे हम जंक मेल की बात करें, जंक मेल, आपके पास जो जंक मेल आते हैं, फालतू के मैसेजेस आ गए, फालतू के मेल आ गए, वो आपके स्पैम कहलाते हैं। स्पैम मतलब आपका जंक मेल जो है, ठीक है, याद रखिएगा, जंक मेल हो गया, जंक आपके मैसेजेस हो गए, ये सब स्पैम में होता है, ठीक है। फिर बात करें फिशिंग की। फिशिंग मतलब आपको वर्ड से ही समझ में आएगा, फिशिंग की बात कर रहे हैं मतलब हम मछली के लिए क्या, जैसे हम कुछ पकड़ने जा रहे हैं, मछली पकड़ने जा रहे हैं, तो हम क्या कर रहे हैं, हम चारा डालते हैं कोई भी छोटा सा, है ना, बड़ी मछली को पकड़ना है तो छोटी मछली को चारा बना के डालते हैं। तो ये क्या होता है, ये ऐसे ही इमेजिन करना है आपको कि हम चारा बनाकर, बनाकर क्या डालते हैं यहाँ पे। अब चारा किसको बनाएंगे, अगर हमें किसी का मान लीजिए लेना है, इंफॉर्मेशन निकालनी है, तो हम चारा क्या बनाएंगे, हम एक मान लीजिए ऐसी वेबसाइट बनाएंगे। जैसे मान लीजिए यहाँ पे मैंने कहा कि अमेज़न वाले ने मेल भेजा, अब हम यहाँ पे मेल वेल नहीं भेज रहे, आप आए हैं अमेज़न की साइट पे, यहाँ पे अमेज़न की साइट पे आप आए हैं, लेकिन एक्चुअल में आपने जो साइट ओपन करी है वो अमेज़न की नहीं है, वो दिख अमेज़न की रही है, लेकिन ये क्या है, अमेज़न का क्लोन है या डुप्लीकेट है, ठीक है, डुप्लीकेट है। तो यहाँ पे या तो डुप्लीकेट है या उसका क्लोन है। आप जैसे ही वहां पे जाएंगे, एंटर करेंगे अपनी इंफॉर्मेशन, तो ये सारी इंफॉर्मेशन क्या होगी, सेव हो जाएगी और वो फिर यूज कर लेगा दूसरे पर्पस के लिए, ठीक है। तो याद रखिएगा जो आपका फिशिंग है, इसमें क्या होता है, वो चारा बनाकर बिल्कुल से डालते हैं जिससे सामने वाला फंस जाए, ठीक है। और यहाँ पे स्पूफिंग में क्या कर रहे हैं, खुद को इंट्रोड्यूस करा रहे हैं, बिल्कुल अपने आप इंट्रोड्यूस करा रहे हैं कि हम एक ऑथेंटिक सोर्स हैं। जैसे आपका ये हुआ कि ईमेल भेजा किसी और सोर्स से गया है, लेकिन दिखाया गया कि वो किसी ऑथेंटिक सोर्स से आया है। फिशिंग का मैंने आपको बता दिया, स्पैमिंग का बता दिया कि स्पैम मतलब आप समझ ही रहे हैं, है ना। स्पैम आपका जैसे स्पैम मैसेजेस आते हैं उसमें भी लिखा रहता है ब्लॉक नंबर स्पैम ऐसा करके, तो वो आप समझ ही जाएंगे कि वो सिंपल चीज से उससे रिलेटेड है। फिर आता है स्निफिंग। स्निफिंग क्या होता है, जैसे मान लीजिए कोई नेटवर्क है, कोई नेटवर्क में आपका क्या है, डेटा है, नेटवर्क में आपका डेटा है, तो उसको नेटवर्क से चोरी करना, नेटवर्क से उसका जो डेटा, आपका डेटा पैकेट्स है, उसको इंफॉर्मेशन निकाल लेना। जैसे हमने इंफॉर्मेशन भरी, आपकी वो जा रही है इंफॉर्मेशन, हमने कोई भी भर दी, अपने क्रेडिट कार्ड की इंफॉर्मेशन भरी है, तो उस डेटा पैकेट से क्या करना, चोरी कर लेना डेटा, वो कहलाता है स्निफिंग। तो स्निफिंग, फिशिंग, स्पैमिंग, स्पूफिंग सबके बिल्कुल पास ही पास लग रहे हैं। अब जिनको बेसिक में भी कंप्यूटर थोड़ा बहुत भी नहीं पढ़ा है जिसने, या जिसको नहीं पता है, उसको लगेगा कि ये सारी चीजें कितनी कठिन है, लेकिन आपको बेसिक बेसिक डिफरेंस समझ के चलना है। स्पूफिंग हमने बताया, हम किसी मतलब मैं, अ, मान लीजिए MPPSC के टीचर हूँ और मैं बिल्कुल मिल रही हूँ कि नहीं मैंने तो बड़ी मतलब बिजनेस वुमेन हूँ, ऐसे मतलब किसी और की वो भी आइडेंटिटी लेके, जैसे मान लीजिए मैंने ले रखी है नीता अंबानी जी की आइडेंटिटी और मैं मिल रही हूँ लोगों से, तो ये क्या है, ये है आपका स्पूफिंग कि नीता अंबानी बन के मैं मिल रही हूँ लोगों से, ठीक है। स्पैमिंग क्या हुआ, मैंने मतलब अगर मैं मतलब जैसे बहुत सारे मैसेजेस फालतू फालतू के करने लग जाऊं कि जैसे यहाँ पे आप चले जाइए, इतने परसेंट का ऑफ है, इतने परसेंट का ऑफ है, यहाँ घूमने चले जाइए, कुछ भी, तो आप स्पैमिंग से उससे रिलेटेड मान सकते हैं जो आपके काम का नहीं है। फिर फिशिंग, फिशिंग मतलब मैं अब आपको नीता अंबानी बन के नहीं मिल रही हूँ, मैंने एक साइट वेबसाइट बना ली, वेबसाइट में मैंने लिख दिया वहां पे रिलायंस, और आप अब एंटर कर रहे हैं, आप सोच रहे हैं रिलायंस है। फिर मैंने क्या किया, उसके रिलायंस में जैसे ही आपने अपना डेटा भरा, आपने जियो की मान लीजिए वाईफाई का कोई भी आपने उसमें पैसे वैसे किए कि हम जियो का रिचार्ज करवा रहे हैं, और उसके पैसे उस पूरा डेटा आपका ऑनलाइन का सारा मेरे पास आ गया, तो फिर मैं अब ट्रांजैक्शन करने लग गई, तो ये आपका फिशिंग में आएगा, ठीक है। और ये सारे आपके साइबर मतलब इस स्पैमिंग को छोड़ के ये सारे आपके साइबर क्राइम है। स्पूफिंग, फिशिंग, स्निफिंग। स्निफिंग में क्या होगा, स्निफिंग में मैंने बताया कि मैंने यहाँ से पूरी इंफॉर्मेशन भरी अपने क्रेडिट कार्ड की। अब मेरा जो डेटा पैकेट है, यहाँ डेटा पैकेट में मेरा जो जा रहा है, मतलब ऐसे मान लीजिए कि मैंने पूरी इंफॉर्मेशन भर दी, अब मेरा सामान पैक होके जा रहा है कहीं पे, अभी जो पैक होके मेरा डेटा पैकेट जा रहा है, तो नेटवर्क से क्या करना, नेटवर्क से यहाँ से इंफॉर्मेशन चुरा लेना, ये आपका स्निफिंग कहलाता है। मैं टाइम इसलिए भी ले रही हूँ क्योंकि जिसे पता है उसे तो अच्छी बात है, जिसे नहीं पता है उसके लिए ये बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग है, और ये आपके दो नंबर का सवाल है, है ना। तो ऐसे दो, आपको भी पता है कि एक क्वेश्चन जो होता है वो आपको बाहर कर देता है, तो ऐसे छोटी-छोटी जो आपकी प्रॉब्लम है उसको क्या करना है, हंड्रेड परसेंट सॉल्व करना है, जिससे पेपर में प्रेशर में भी आपसे ऐसे क्वेश्चन गलत ना हो, ठीक है। फिर दो कंप्यूटर नेटवर्क के बीच डेटा पैकेट को स्थानांतरित करने के लिए उपयोग किया जाता है। To transfer data packets between two computer networks is used. यहाँ पे आपको बताना है, मान लीजिए ये आपका क्या है, एक कंप्यूटर का नेटवर्क है, ठीक है, एक कंप्यूटर का नेटवर्क है। अब इससे क्या करना है, हमें डेटा पैकेट भेजना है दूसरे कंप्यूटर के नेटवर्क पे, ठीक है। तो ये हो गया कंप्यूटर वन, ये हो गया कंप्यूटर टू। यहाँ पे हमें क्या भेजना है, डेटा पैकेट। तो यहाँ पे हम यूज क्या करेंगे डेटा पैकेट भेजने के लिए, गेटवे, स्विच, रूटर। रूटर मतलब आपका राउटर या ब्राउटर, याद रखिएगा ये है आपका राउटर। आप राउटर जो यूज कर रहे होते हैं ना, वाईफाई वगैरह के लिए राउटर यूज कर रहे होते हैं, क्या कर रहे हैं, इससे आप डेटा पैकेट्स भेज रहे हैं। तो यहाँ पे हम राउटर यूज करते हैं, याद रखिएगा यहाँ पे हम डेटा पैकेट्स भेज रहे हैं। तो ये हो गया आपका राउटर जो कंप्यूटर नेटवर्क में क्या कर रहा है, डेटा पैकेट आपके भेज रहा है, ठीक है, याद रखिएगा। तो राउटर या हम जो रूट बना के भेज रहे हैं, आप राउटर का रूट भी कर सकते हैं ना, आपका किसी रूट से आ रहा है तो रूट से क्या आ रहा है, डेटा पैकेट्स आ रहा है। नेटवर्क में आप याद कैसे कर सकते हैं, किसी नेटवर्क में आपका जो डेटा पैकेट है, डाटा पैकेट, हिंदी का हो गया डाटा। तो अब जो डाटा पैकेट है वो किसी रूट से आएगा आपके पास, है ना। तो याद रखना है जो आपका राउटर है या जो रूटर है वो किससे रिलेटेड है, आपके डाटा पैकेट से रिलेटेड, ठीक है। ऐसे आप रिलेट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे याद रखना है कि ये चीजें जो हैं, जैसे आपका हो गया गेटवे, स्विच, राउटर, तो ऐसा कुछ होता नहीं है वर्ड, तो यहाँ पे गेटवे जो है, गेटवे, गेटवे क्या कर रहा है याद रखिएगा, यहाँ पे एक आपका कंप्यूटर नेटवर्क है, यहाँ पे एक कंप्यूटर नेटवर्क है, ये जो है अलग प्रोटोकॉल यूज करता है, ये अलग प्रोटोकॉल यूज करता है। एक दूसरा आपके पास कंप्यूटर नेटवर्क है, ये दूसरा आपका प्रोटोकॉल यूज कर रहा है। अब प्रोटोकॉल क्या है, ऐसे मान लीजिए नियम है, तो ये जो नेटवर्क है, या एक ऐसा मान लीजिए आपका एक ऐसा स्थान है जहां पे दूसरा नियम लागू हो रहा है, एक ऐसा स्थान है जहां पे दूसरा नियम लागू हो रहा है, तो वहां पे इसको कनेक्ट कैसे करेंगे, अब दोनों को कनेक्ट कैसे करेंगे, तो याद रखिएगा गेटवे के थ्रू एक हमें गेट बनाना पड़ेगा एक नियम से दूसरे नियम को कनेक्ट करने के लिए। तो ये हो गया आपका गेटवे। तो यहाँ पे नेटवर्क है, है ना, यहाँ पे पूरा नेटवर्क है जिस जो अलग नियम पे काम कर रहा है, जो अलग प्रोटोकॉल पे काम कर रहा है। एक दूसरा नेटवर्क है, ये आपका दूसरा नेटवर्क हो गया, ठीक है, ये अलग नियम कानून पे काम कर रहा है, अलग प्रोटोकॉल पे काम कर रहा है। तो अब दोनों को कनेक्ट कैसे करेंगे, हमें कुछ भेजना हुआ तो, तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक गेटवे बनाएंगे, हम यहाँ पे गेट बनाएंगे जिससे एक नेटवर्क के थ्रू दूसरे नेटवर्क में चीजें ट्रांसफर हो पाए। ये हो गया आपका गेटवे। तो ऐसे ही बेसिक बेसिक चीजें आपको दिमाग में क्लियर रखनी है, क्योंकि सेंटेंस जो है, जैसे ये सेंटेंस है डेटा पैकेट और ट्रांसफर करने के लिए क्या यूज हो रहा है, ऐसे ही सेंटेंसेस आपका थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, चेंज हो सकता है, अल्टीमेटली जो मतलब है वो आपका सेम रहता है। जैसे हम राउटर की बात करें, गेटवे की बात करें, तो मेन आपका लास्ट में क्या रहेगा कि हम डेटा पैकेट्स भेज रहे हैं नेटवर्क में, ठीक है, दो कंप्यूटर नेटवर्क में। ऐसे ही गेटवे का क्या रहेगा, अलग-अलग नेटवर्क में है, अलग-अलग जो दो नेटवर्क हैं वो अलग-अलग प्रोटोकॉल नियम कानून पे काम कर रहे हैं, उनको कनेक्ट करना गेटवे के थ्रू, ठीक है। तो डेफिनेशन आप एक ओवरऑल वाली याद रखिएगा, अगर लैंग्वेज चेंज करके भी पीएससी कुछ पूछता है तो आपको पता रहे। फिर एक्सएमएल का पूरा नाम, फुल फॉर्म ऑफ एक्सएमएल, ऐसे क्वेश्चन भी काफी ज्यादा आते हैं। हर बार आप देखेंगे कम से कम एक क्वेश्चन आपको जरूर मिलेगा फुल फॉर्म वाला। जितने भी फुल फॉर्म है काफी अच्छे तरीके से याद करें, क्योंकि ये ऐसे क्वेश्चन है जो आपको दो नंबर दे के जाएंगे और ये गलत हुए तो आपको बहुत ज्यादा पीछे कर देंगे। तो ये हो गया extra modern link, extra markup language, example markup language या एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज। याद रखिएगा एक्सएमएल का क्या है, एक्सटेंसिबल, लगा वहां पे एक्स है तो ये वाला एक्स याद रखिएगा, एक्सटेंसिबल। और इसको याद रखिएगा जब आप ट्रिक बनाएंगे या कुछ भी आप रिलेट करेंगे तो ये पूरा करेंगे, क्योंकि कहीं पे मार्कअप लिखा होगा, कहीं पे लैंग्वेज का कुछ और वर्ड यूज कर दिया है ना, आ, तो ये जो आपका पूरा वर्ड है ना, पूरा का पूरा अच्छे से याद होना चाहिए, जिससे कहीं भी अगर डिफरेंस आता है तो आपको पता रहे कि एग्जैक्टली कौन सा है। एक्सटेंसिबल, पहले हम एक्सटेंसिबल कर रहे हैं, एक्सटेंशन उसका कर रहे हैं एक्सटेंसिबल, फिर मार्कअप, मार्क लगा रहे हैं, और वे क्या है, एक भाषा है, लैंग्वेज है, ठीक है। तो एक्सएमएल एक्सटेंसिबल, फिर उसमें मार्क लगा रहे हैं, मार्कअप, फिर लैंग्वेज, तो ये क्या है, आपकी एक भाषा है, ठीक है।
फिर अपने ब्राउज़र में सहेज कर किसी पसंदीदा वेबसाइट को जल्दी से एक्सेस करने का तरीका है। A way to quickly access favourite website by saving. याद रखिएगा यहाँ पे वर्ड है saving it in your browser. Bookmark, blog हो गया, कुकी हो गया, इनमें से कोई नहीं। तो याद रखिएगा ये क्या है, ये है आपका बुकमार्क। आप क्या बुकमार्क यहाँ पे से साइड में बना होता है तो बुकमार्क पे टिक कर देते हैं तो वो सेव हो जाता है, जिससे आप डायरेक्टली क्या कर पाए, फिर उसको एक्सेस कर पाए, है ना। तो अगर आप कंप्यूटर या लैपटॉप यूज कर रहे हैं तो आपको पता होगा, नहीं तो याद रखिएगा यहाँ पे बुक मार्क हम मार्क लगा रहे हैं, जैसे हम बुक में मार्क लगाते हैं याद करने के लिए कि सीधे हमें अगर कोई पन्ना खोलना है तो हमने क्या किया, उसको मोड़ दिया पन्ना आपके किसमें, बुक में, और ऐसे रख दिया। तो क्या है वो हमने मार्क लगा दिया वहां पे, जिससे हम सेव कर दिया, मार्क लगा दिया मतलब सेव कर दिया, हम सीधे वही पेज ओपन करें जो मुड़ा हुआ है। सेम ऐसे ही हमने क्या कर दिया ऑनलाइन में कि आपका जो कोई वेबसाइट है या कोई भी पेज है तो हमने क्या किया उसको, हमने उसको ऐसे मोड़ दिया, मार्क लगा के रख दिया, जिससे हम बाद में काफी जल्दी तरीके से जैसे ही हम बुक मार्क पे टिक करेंगे पूरे ऑप्शन आ जाएंगे कि आपके कौन कौन से जो वेबसाइट है या पेजेस हैं वो सेव हैं। तो फिर वहां से आप सीधे क्या कर सकते हैं, उसको एक्सेस कर सकते हैं, ओपन कर सकते हैं। तो कोई भी पसंदीदा आपकी वेबसाइट है उसको जल्दी से ओपन करने के लिए क्या करेंगे आप, उसको बुक मार्क में सेव करके रखेंगे, ठीक है। याद कैसे करना है, याद रखिएगा जैसे हम बुक में मार्क लगाते हैं वैसे ही हम ऑनलाइन भी बुक मार्क लगाते हैं सेव करने के लिए, ठीक है। अब वो चाहे पसंदीदा वेबसाइट हो, यहाँ पे वेबसाइट भी पूछ सकता है, कोई पेज पूछ सकता है, तो आप ये याद रखिएगा वेबसाइट की जगह कुछ और भी अगर है तो वो भी आपका सेम सही होगा बुक मार्क के लिए। हम मेन चीज आपको क्या याद रखनी है, यहाँ पे है सेविंग, हम उसको सेव करके रख रहे हैं, ठीक है। फिर बिंग एक सर्च इंजन है, वेब सर्च इंजन है जिसका स्वामित्व और संचालन द्वारा किया जाता है। Bing is a web search engine, संचालन, स्वामित्व एंड ये ओन है यहाँ पे, ओन एंड ऑपरेटेड बाय। तो याद रखिएगा यहाँ पे पूछा हुआ है कि आपका जो बिंग है वो किसके द्वारा ओन और ऑपरेट किया जाता है। तो इसका मतलब क्या है कि हमें जितने भी आपके क्या है यहाँ पे सर्च इंजन, वो सब देखने हैं कि कौन किसका मतलब किससे रिलेटेड है, किसका स्वामित्व किसके अंतर्गत है। आपको याद होगा कि यहाँ पे जैसे कि आपकी एलेक्सा वगैरह है तो किससे रिलेटेड है ये भी पूछता है कि एलेक्सा किसने बनाया, या माइक्रोसॉफ्ट का कोई है तो वो किसने बनाया है, एप्पल का किसने बनाया है। तो ये जो नाम है वो किस कंपनी से रिलेटेड है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो इसलिए वो आपको पढ़ने हैं। अब यहाँ पे पूछा हुआ है, पहली बात तो ये याद रखना है बिंग क्या है, एक सर्च इंजन है, क्योंकि ये अलग से क्वेश्चन आ सकता है कि बिंग क्या है, ब्राउजर है, सर्च इंजन है, तो यहाँ पे याद रखिएगा क्या है, ये सर्च इंजन है। और किसका सर्च इंजन है तो याद रखिएगा ये माइक्रोसॉफ्ट का है। माइक्रोसॉफ्ट, वैसे भी आप माइक्रोसॉफ्ट बहुत नाम सुनते हैं, तो ये आपके माइक्रोसॉफ्ट का है सर्च इंजन। और अगर बात करें कि सर्च इंजन है मतलब हम सर्च करेंगे, तो यहाँ पे एक ब्राउजर भी होना चाहिए माइक्रोसॉफ्ट का।
ब्राउजर, तो इसके ब्राउजर का क्या नाम है? तो इसको ब्राउजर का नाम है एज, ठीक है, एज याद रखिएगा। तो एक है बिंग, एक है एज, बड़ा अजीब सा नाम है लेकिन याद ही रखना है आपको। माइक्रोसॉफ्ट का जो ब्राउजर है, जैसे होता है हमारा गूगल क्रोम, क्रोम क्या है? ब्राउजर है, ऐसे ही हमारा माइक्रोसॉफ्ट का है एज। और जैसे ही हमारा गूगल है सर्च इंजन, वैसे ही आपका बिंग है, ठीक है। तो सर्च इंजन हमारा गूगल है, सेम ऐसे ही हमारा बिंग है। क्रोम क्या है? आपका ब्राउजर है, सेम ऐसे ही हमारा एज क्या है? ब्राउजर। ये जरूर याद रखिएगा, वो गूगल से रिलेटेड है आपके क्रोम और गूगल तो, तो आपको पता ही है। पेरेंट कंपनी जो है गूगल की वो क्या है? अल्फाबेट। ये जो लास्ट ऑप्शन है ना अल्फाबेट इंक, ये आपके गूगल की पेरेंट कंपनी है, याद रखिएगा। और ये माइक्रोसॉफ्ट आपने देख ही लिया कि माइक्रोसॉफ्ट से हो गया बिंग, एज, ये दोनों माइक्रोसॉफ्ट से रिलेटेड है। और ये क्वेश्चन आपका क्या है? प्रीवियस ईयर का पीवाईक्यू है, इसलिए याद रखिएगा ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो आपको ये जितने भी क्वेश्चन है, किसने क्या बनाया है, किस कंपनी से क्या रिलेटेड है, वो जरूर याद रखना है, ठीक है। फिर इलेक्ट्रॉनिक का पिता किसे कहा जाता है? ये इलेक्ट्रॉनिक्स का आपके क्वेश्चन हो गया, बेसिक का सा question. Who is called the father of electronics? Newton, Michael Faraday, Nikola Tesla या एच डब्ल्यू हर्ट्ज। याद रखिएगा ये हैं आपके माइकल फैराडे जी, ठीक है, फैराडे का नियम देने वाले। यहाँ पे इनका क्या है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन इन्होंने बताया था, ठीक है। जैसे फिर आपका इसी के बाद आता है मोटर, जनरेटर, तो ये सारी चीजें आती हैं। माइकल फैराडे जो है याद रखिएगा इलेक्ट्रॉनिक्स के पापा जी हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक्स के पापा माइकल फैराडे, उनके पास फरारी हुआ करती थी क्योंकि उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक्स पे बहुत नाम कमाया था, ठीक है, तो इसलिए फरारी थी उनके पास, इलेक्ट्रॉनिक्स के पिता माइकल फैराडे। फिर भारी डोप्ड पीएन जंक्शन डायोड कौन सा है जिसमें वोल्टेज बढ़ने पर विद्युत धारा कम हो जाती है? Which is a heavily doped PN junction diode in which electric current is released when the voltage increased. तो यहाँ पे, अ, डिक्रीज, डिक्रीज हो जाती है, हम कम होने की बात कर रहे हैं ना, डिक्रीज हो जाती है, ये विद्युत धारा कम हो जाती है, तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक करंट डिक्रीज हो जाती है जैसे ही हम वोल्टेज इंक्रीज करते हैं। तो कौन सा आपका पीएन जंक्शन है? याद रखिएगा भारी डोप्ड पीएन जंक्शन, मतलब हैविली डोप्ड पीएन जंक्शन है आपका। तो यहाँ पे याद रखिएगा ये है आपका टनल डायोड, ठीक है, टनल हमने क्या बना रखा है, एक टनल बना रखी है। इमेजिन कर लेना है आपको कि हमने एक टनल बना रखी है। टनल क्या है, टनल में जब हम वोल्टेज बढ़ाते हैं तो करंट कम हो जाती है। और ये आपका एक और क्वेश्चन आपको मिलेगा, शायद 2022 में आया था। इसमें क्या आया था कि ये क्या है, highly, very highly switched, स्विच की तरह भी यूज करते हैं इसको, है ना। तो हाईली उच्च गति पे ये क्या रहता है, एक स्विचिंग सर्किट की तरह यूज करते हैं। तो ये हो गया आपका स्विचिंग सर्किट की तरह भी इसको यूज करते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन एक तो आपका आया है कि हाईली मतलब उच्च गति का स्विचिंग सर्किट जो है वो कौन सा है, तो ये हो गया आपका टनल डायोड। टनल से हम बहुत स्विच जल्दी कर सकते हैं ना, बहुत गति में, क्योंकि टनल आपकी खाली रहती है तो बहुत गति में हम स्विच कर सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह। सेम ऐसे ही यहाँ पे क्योंकि वोल्टेज जब ज्यादा करेंगे तो आपकी करंट कम हो जाएगी, ये भी आपके टनल डायोड से रिलेटेड है। ये याद रखिएगा कि ये क्या है, भारी डोप्ड है, है ना, हैवली डोप्ड है, ये भी याद रखिएगा, तभी आपका वोल्टेज बढ़ाने पे इंक्रीज कम, आपका करंट जो है डिक्रीज होगी। भारी यहाँ पे क्या है, डोप्ड है, हैवली डोप्ड है ना, डोपिंग कर रखी है उसमें बहुत ज्यादा, तो वोल्टेज बढ़ाएंगे करंट कम हो जाएगी। उसके अलावा एप्लीकेशन इसका क्या है, इसका एप्लीकेशन है उच्च गति की स्विचिंग सर्किट में यूज करते हैं, ठीक है। तो हैवली जो आपका हाईली स्विचिंग सर्किट होता है उसमें यूज करते हैं हाई स्पीड में। निम्नलिखित में से किसका उपयोग दो या दो से अधिक लैन को जोड़ने में किया जाता है? Which of the following is used to connect two और मोर लैन? लैन मतलब आपका लोकल एरिया नेटवर्क, दो नेटवर्क हैं, लोकल एरिया नेटवर्क मतलब छोटे-छोटे जो नेटवर्क है उनको कनेक्ट करने के लिए राउटर, ब्रिज, गेटवे, फायरवॉल, किसका यूज करेंगे? तो ये करेंगे आपका ब्रिज का, ठीक है। राउटर तो हमने देख ही लिया, डेटा पैकेट्स को हम भेज रहे हैं। गेटवे हमने देखा था लास्ट टाइम, गेट क्या बना रहे थे, एक नेटवर्क का प्रोटोकॉल जिसका अलग है, दूसरे नेटवर्क जिसका प्रोटोकॉल अलग है, उसको कनेक्ट कर रहे थे। ब्रिज क्या हो गया आपका, यहाँ पे मान लीजिए ये आपका एक लोकल एरिया नेटवर्क है, एक लैन ये है लैन नंबर वन, और यहाँ पे एक आपका है लोकल एरिया नेटवर्क टू। तो एक लोट आपका एक छोटा सा नेटवर्क इस ये रहा, एक छोटा सा नेटवर्क ये रहा, इसको क्या करना है, हमें कनेक्ट करना है। तो किससे करेंगे, यहाँ पे एक ब्रिज बना देंगे। सीधी बात है, दो नेटवर्क को अगर कनेक्ट करना हुआ लैन को, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे ब्रिज बना देंगे। तो अब यहाँ पे आएगा कि मैम हमने इसके पहले भी दो नेटवर्क को कनेक्ट किया था, हमने तो गेटवे पढ़ा है, लेकिन वहां पे प्रोटोकॉल चेंज था। याद है कि यहाँ पे जो नियम कानून है, प्रोटोकॉल मतलब यहाँ पे नियम जो है अलग है, यहाँ पे नियम अलग है, तो फिर हम गेटवे यूज करेंगे दो नेटवर्क को करने के लिए कनेक्ट। यहाँ पे हमारा सेम ही है, सेम प्रोटोकॉल यूज कर रहा है, एक लैन है ये दूसरा लैन है, तो दो लैन है आपके लोकल एरिया नेटवर्क, उसको कनेक्ट करने के लिए हम क्या यूज कर रहे हैं, हम ब्रिज बना रहे हैं उन दोनों के बीच में, ठीक है। एक में हम गेट बना रहे हैं, नियम कानून अलग है तो हम गेट लगाते हैं, नियम सेम है तो हमने फिर पूरा ब्रिज ही बना दिया वहां पे, ठीक है। ऐसे इमेजिन करते चलिएगा जैसे मैं बोल रही हूँ, जिससे ज्यादा अच्छे तरीके से याद हो जाए। इंटरनेट में प्रोग्रामिंग करने के लिए कौन सी कंप्यूटर भाषा का प्रयोग किया जाता है? Which computer language is used for programming on the internet? Fortran, Pascal, Java या एचटीएमएल।
इंटरनेट की बात चल रही है तो यह है आपका H T M L, hyper text markup language. इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा, जैसे एक्सएमएल का याद रखना है, मार्कअप लैंग्वेज है ये, लेकिन ये हाइपर टेक्स्ट की बात कर रहा है, ठीक है। H T M L, H T P, H T T P आप पढ़ते हैं ये बहुत बार, है ना, वो प्रोटोकॉल है, ये आपका लैंग्वेज है, याद रखिएगा। हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, इस लैंग्वेज का यूज करके हम क्या करते हैं, इंटरनेट में प्रोग्रामिंग वगैरह करते हैं, है ना। तो यहाँ पे पेजेस वगैरह जो बनाते हैं, वैसे अगर, अ, आपका वर्ल्ड वाइड वेब जो है डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, इसमें कुछ भी काम करना है तो हमें H T M L use करना होता है, ठीक है, ये याद रखिएगा। और सिंपल सा ये है, ऐसे कुछ याद कराने वाली चीज है नहीं कि मैं उसका कुछ भी बनाऊं ट्रिक, याद कर लीजिएगा। एच टी एम एल का यूज कर रहे हैं हम इंटरनेट में लिखने के लिए। निम्नलिखित में से कौन सा टोपोलॉजी केवल एक ही दिशा में डेटा ट्रांसमिट करता है? Which of the following topology transmit data in only one direction. Topology क्या है आपका? टोपोलॉजी भी एक नेटवर्क टाइप का है, है ना, कनेक्शन बना रखा है। रिंग की बात करें तो रिंग टोपोलॉजी में आपको सीधे समझ में आ रहा है कि हमने क्या बना रखा है, यहाँ पे रिंग से कनेक्ट कर रखा है, ऐसा करके कुछ है ना, ये रिंग जैसा गोल गोल कनेक्टेड है। तो यहाँ पे आपको भी दिख रहा है कि ये तो बिल्कुल दोनों दो कनेक्टेड है इससे, तो सिंगल डायरेक्शन में होगा नहीं। इस कंप्यूटर से हम इसमें भी भेज सकते हैं, इसमें भी भेज सकते हैं। फिर बात आता है बस। अब बस का आपको कैसे इमेजिन करना है, जैसे हमारी बस होती है, बस के दोनों क्या साइड क्या होती है, सीट्स बनी होती है, है ना, बीच से रास्ता होती है और दोनों साइड आपकी सीट बनी होती है, और पीछे से हमारा चढ़ने के लिए होता है। तो आपको पता है पीछे से चढ़ेंगे तो एक ही डायरेक्शन होती है आगे जाने की, है ना, तो ये सिंगल डायरेक्शन में जाता है। तो ये जो क्वेश्चन है आपका कि एक ही दिशा में डेटा ट्रांसमिट करेगा, यहाँ से डेटा आएगा तो ये एक ही डायरेक्शन में जाएगा, इसमें आएगा तो फिर यहाँ यहाँ बट जाएगा, आगे जाएगा तो फिर यहाँ यहाँ बट जाएगा, लेकिन जाएगा सिर्फ एक ही डायरेक्शन में, पीछे नहीं आएगा। तो ये हो गया आपका बस, ठीक है। ट्री वाला कैसे इमेजिन करना है, अब देखिए जब ट्री की बात करें, ये आपका यहीं पे बना लेते हैं ट्री। ट्री में क्या होता है, ट्री में सबसे पहले तो एक आपका सीधा तना रहेगा, तो एक आपका सबसे मेन सर्वर रहेगा जिसमें सारी चीजें सेव है, ठीक है। फिर तने के बाद क्या होते हैं, आपके ब्रांचेस होते हैं अलग अलग, है ना, मतलब मेन आपका तना हो गया, फिर उसके बाद क्या हुआ, अलग अलग ब्रांचेस हो गए। तो ये आपके मान लीजिए ये ब्रांचेस हो गए पेड़ के छोटे छोटे ब्रांचेस, फिर उसके बाद आपके और छोटे छोटे ब्रांचेस होते हैं, है ना, फिर उसके बाद छोटे छोटे ब्रांचेस होते हैं जिसमें फिर पत्तियां निकल रही होती हैं। तो ये ऐसा आपका कुछ ट्री टाइप का एक स्ट्रक्चर होता है। तो एक मेन सर्वर होता है, फिर उससे कनेक्टेड होता है, फिर उसके बाद और छोटे छोटे उससे कनेक्टेड होते हैं, ट्री टाइप का स्ट्रक्चर। इसमें भी आपको पता चल रहा है कि बहुत ज्यादा क्या है, ये सिंगल डायरेक्शन में जाएगा नहीं, इसका यहाँ भी जा रहा है, इसका यहाँ भी जा रहा है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, टोपोलॉजी से जो रिलेटेड है क्वेश्चन पूछे जाते हैं काफी ज्यादा। जैसे आपका एक क्वेश्चन आया था शायद 2022 में कि निम्नलिखित में से कौन सी जो टोपोलॉजी है वो सबसे ज्यादा कठिन है, मतलब सामान्य टोपोलॉजी नहीं है। तो उसका आंसर क्या था, ग्रिड। जो आपकी ग्रिड टोपोलॉजी है वो सामान्य नहीं है। जैसे हो गया आपका बस, रिंग, ट्री और उसके अलावा स्टार, तो ये सब आपके सामान्य टोपोलॉजी में आते हैं कि कनेक्ट कैसे कर सकते हैं हम कंप्यूटर को, कंप्यूटर नेटवर्क्स को।
ठीक है, तो याद रखिएगा यहाँ पे एक ही दिशा में कौन सा जाएगा आपका बस। आप पीछे से चढ़ेंगे तो एक ही दिशा में जाएँगे, ठीक है। ऐसी बस है कि पीछे और आने का ऑप्शन नहीं है, सिर्फ एक ही दिशा में जाने का ऑप्शन है। निम्नलिखित में से कौन सा प्लेटफॉर्म वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से संबंधित नहीं है? Which of the following platform is not related to video conferencing? Skype, Google Hangout, free conference या अल्फाबेट। मैंने आप मतलब अगर आपको नहीं पता है तो याद रखिएगा आपको इनमें से ये ढूंढना है कि कौन सा नहीं हो सकता। जैसे कि स्काइप, स्काइप आपको लगेगा कि है कि नहीं, ठीक है हटाते हैं। फिर गूगल हैंगआउट, गूगल हैंगआउट अगर सुना है तो ठीक है, नहीं सुना तो अब इसको हटाइए। फ्री कॉन्फ्रेंस, कॉन्फ्रेंस लिखा हुआ है तो कहीं ना कहीं मिलता जुलता सा शायद हो सकता है। फिर आता है आपका अल्फाबेट। अल्फाबेट मैंने अभी आपको बताया कि अल्फाबेट इंक क्या है, आपकी गूगल की पेरेंट कंपनी है, गूगल की पेरेंट कंपनी है, ठीक है। मतलब ये गूगल के पिताजी हैं अल्फाबेट, पेरेंट कंपनी है ये, तो गूगल के पिताजी आपके अल्फाबेट। तो अल्फाबेट से आपको इनको जानने की जरूरत ही नहीं है, आपको पता चल गया कि भाई अल्फाबेट तो हमारी गूगल की पेरेंट कंपनी है, तो फिर ये होगा ही नहीं, ये तीनों फिर हो गए आपके सही, ठीक है। तो ये जरूरी नहीं है कि आपसे सारी चीजें आए, कभी-कभी एलिमिनेशन मेथड से भी चीजें आप सॉल्व कर सकते हैं। आपको एक पता चल गया जो नहीं होगा, बात खत्म, वही आपका आंसर हो गया, ठीक है। तो याद रखिएगा अल्फाबेट क्या है, ये हमारे पेरेंट कंपनी है गूगल की। उसके अलावा स्काइप, हैंगआउट, फ्री कॉन्फ्रेंस, ये सब आपके जैसे जूम हो गया, ये सब क्या है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग प्लेटफॉर्म्स है, ठीक है। ये भी पूछा हुआ है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में कौन-कौन सी चीजें यूज होती हैं, तो ये सिंपल सिंपल क्वेश्चन आप हमेशा अच्छे से याद रखिएगा। डार्क वेब से संबंधित ब्राउजर कौन सा है, which is the browser related to dark web. आपको भी पता है कि जो हम वेबसाइट देख रहे होते हैं या वेब हम यूज कर रहे होते हैं, वो सिर्फ आपको कितना है, पांच परसेंट या सिर्फ दो परसेंट है। जो मेन डेटा है या मेन चीजें हैं वो डार्क वेब में रहती हैं, जो हम सीधे क्या करते हैं, एक्सेस नहीं कर पाते। तो इसके लिए एक अलग ब्राउजर ही है, गूगल क्रोम से नहीं खुलेगा, है ना। इसके लिए अलग ब्राउजर कौन सा है, ये है आपका टोर, याद रखिएगा। तो ये हो गया आपका टोर। वैसे भी हमारे यहाँ की जो मछली है राजकीय टोर टोर, तो अब याद कर सकते हैं कि अगर हमें डार्क वेब में जाना है, जो हमारी टोर टोर मछली है वो नीचे डार्क वेब तक जा सकती है, डार्क पानी में जा सकती है, तो डार्क वेब से रिलेट करना है हमें टोर टोर, ठीक है, याद रखिएगा। अगर मछली से नहीं रिलेट कर पा रहे तो आप ये भी याद कर सकते हैं कि डार्क में जाने के लिए हमें काफी ज्यादा तोड़ मरोड़ करनी पड़ेगी, है ना, सीधे सीधे कोई नहीं जाएगा बिल्कुल अंधेरे में। फिर निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, which of the following is not match? Firefox open source web browser, Safari Google द्वारा जारी वेब ब्राउजर, ब्रेव प्राइवेसी आधारित वेब, वेब ब्राउजर और एपिक पहला भारतीय वेब ब्राउजर। इसमें बताना है आपको कौन सा सही सुमेलित नहीं है। इसमें भी, भी आपको सागर अगर नहीं पता है तो जो बेसिक नॉलेज है आप उससे देखिए। यहाँ पे फायरफॉक्स की बात करें, ओपन सोर्स है, ठीक है, हटाते हैं इसको, अभी नहीं पता हमें। सफारी की बात करें, सफारी जो है आपका, सफारी आपको ये तो जरूर याद रखना है कि किस कंपनी का कौन सा सर्च इंजन है। जैसे हमने अभी देखा बिंग पूछा हुआ है, सेम ऐसा ही कौन सा ब्राउजर है। तो गूगल का हम जानते हैं कि गूगल का भैया क्रोम है, यूज भी करते हैं, वेब ब्राउजर क्रोम है, आपके फोन में भी मिल जाएगा। तो ये जो क्रोम वेब ब्राउजर ये गूगल का है, तो सफारी आपका नहीं है। ठीक है, तो ये हो गया आपका सही, ये सुमेलित नहीं है। उसके अलावा है एक आपका ब्रेव, ब्रेव अब ये जब ये सही नहीं है मतलब और तीनों सही हो गए। तो ब्रेव जो है याद रखिएगा ये प्राइवेसी आधारित है, मतलब आप कहाँ पे क्या सर्च कर रहे हैं, आपकी हिस्ट्री का क्या क्या है, वो सारी चीजें जनरेट नहीं करता है। तो क्या है, ये प्राइवेसी पे फोकस करता है, प्राइवेसी पे जनरेट नहीं करेगा आपका कुछ भी, जितना भी डेटा आप यूज कर रहे हैं। उसके अलावा एपिक जो है, एपिक किसका है, भारत का पहला वेब ब्राउजर है। तो ये सारी चीजें, ये तीनों जो है याद रखिएगा। फायरफॉक्स आपका ओपन सोर्स है, गूगल का क्या है आपका क्रोम, सफारी का सफारी, ब्रेव जो है प्राइवेसी आधारित है, प्राइवेसी मतलब वहां पे आपकी कोई भी इंफॉर्मेशन सेव नहीं होगी। भारतीय वेब की बात करें तो वो है एपिक, हमारे जब भारत का वेब ब्राउजर आया तो बिल्कुल एपिक था, ठीक है, अलग सा बिल्कुल एपिक एक नंबर। तो ये आपको याद रखना है, एपिक है हमारे भारत का। नेक्स्ट, एक डिजिटल घड़ी में निम्नलिखित में से किस प्रकार का कंप्यूटर हो सकता है? A digital watch may contain which of the following type of computer? Super computer, embedded computer, personal computer या नन ऑफ द अबव। आप जब कंप्यूटर के टाइप्स पढ़ेंगे, टाइप्स ऑफ कंप्यूटर, तो वहां पे ये चीज आपको मिलेगी। सिंपल सा क्वेश्चन है, ये आपका हो गया एम्बेडेड कंप्यूटर। एम्बेडेड मतलब क्या, उसमें जितनी भी चीजें हैं वो आपके पहले से फिक्स कर दी गई है, उससे और कोई दूसरा काम नहीं ले सकते। मतलब आप सोचें कि अब डिजिटल घड़ी को हम किसी और चीज में काम ला लें तो नहीं कर सकते, क्योंकि उसका पूरा जो सिस्टम है, हमने जो पूरी उसकी चिप डिजाइन करी है वो कैसी है, वो एक फिक्स काम के लिए बनी हुई है। जैसे आप वॉशिंग मशीन देखेंगे, फ्रिज देखेंगे, जितनी भी आजकल डिजिटल चीजें आ रही हैं वो एक पर्टिकुलर काम के लिए फिक्स कर जाती, कर दी जाती है कि वो उतना ही काम करेंगे। ये कहलाता है आपका एम्बेडेड कंप्यूटर। ठीक है, एम्बेडेड है मतलब एक, एक पर्टिकुलर काम के लिए वो फिक्स कर दिया गया है, अब उसमें हम कोई भी चेंज नहीं कर सकते। तो ऐसे ही आपकी डिजिटल वॉच है, है ना, एक ही काम करेगी, आपको समय बताएगी और हार्ट रेट वगैरह जो जो भी उसमें एक्स्ट्रा फीचर्स होंगे वो बताएगी आपको। तो ये हो गया एम्बेडेड कंप्यूटर का एग्जाम्पल। वैसे भी आपको पता है सुपर कंप्यूटर का तो होगा नहीं, पर्सनल कंप्यूटर भी आपको लगता है कि डिजिटल घड़ी पर्सनल कंप्यूटर की तरह हम कैसे यूज करेंगे, है ना। तो ये एलिमिनेट हो गया, ये एलिमिनेट हो गया, तो बचता आपका वैसे भी एम्बेडेड कंप्यूटर ही है। तो ऐसे आप एलिमिनेशन मेथड से भी सॉल्व कर सकते हैं। ऐसा डिवाइस जो सिग्नल को रिसीव करता है और कमजोर सिग्नल को रीजनरेट करके ट्रांसमिट करता है। A device that receive the signal and regenerate the weak signal and transmit it further. मान लीजिए आपके पास जो सिग्नल आ रहा है काफी क्या है, वो वीक सिग्नल आ रहा है। हम यहाँ पे कौन सा डिवाइस लगाएंगे, हम यहाँ पे कौन सा डिवाइस लगाएंगे कि ये जो सिग्नल है वो क्या कर जाए, वो थोड़ा सा रीजनरेट कर जाए, वो बूस्ट कर जाए, जिससे और ज्यादा दूर तक भेजा जा सके। राउटर, रिपीटर, फायरवॉल या गेटवे। याद रखिएगा ये है रिपीटर।
ठीक है, हम क्या कर रहे हैं, कोई भी सिग्नल आ रहा है उसको रिपीट कर रहे हैं, लेकिन हम उसको रिपीट इतने अच्छे तरीके से कर रहे हैं कि वो उसका जो सिग्नल है रीजनरेट कर रहे हैं, जिससे वो और ज्यादा इंक्रीज हो जाए, उसकी स्ट्रेंथ जो है और ज्यादा बढ़ जाए। तो और जैसे ये छोटा है तो बेचारा यहीं तक खत्म हो जाएगा, तो हम उसकी स्ट्रेंथ बढ़ा देंगे तो वो काफी दूर तक फिर ट्रांसमिट हो पाएगा। ठीक है, तो रिपीटर याद रखिएगा, ये हमने क्या कर दिया है, रिपीट कर दिया है उसको कई बार, जिससे उसकी स्ट्रेंथ बढ़ गई है। ठीक है, तो ये आपका डिवाइस जो है कमजोर सिग्नल को रिजनरेट कर रहा है, वो है आपका रिपीटर। फिर ईमेल का आविष्कार किसे, आविष्कारक किसे कहा जाता है? Who is called the inventor of email? Tim Berners Lee, Mark Zuckerberg, Ray Tomlinson या सबीर भाटिया। याद रखिएगा ये है रे टॉमलिंसन। आपका जो टॉम एंड जेरी है, टॉम और जेरी, वैसे आपने बहुत टॉम एंड जेरी तो देखा ही होगा, कुछ नहीं तो मतलब उसके कभी ना कभी आपने रील्स जरूर देखे होंगे। तो आपको टॉम से याद रखना है, जो हमारा टॉम है वो जब जेरी को बहुत ज्यादा मिस करता है तो क्या करता है, वो मेल भेजता है। ठीक है, तो ईमेल का आविष्कारक कौन है हमारा? रे टॉमलिंसन। ठीक है, टॉम से, यहाँ टॉम से याद आपको याद रखना है, टॉम एंड जेरी से, कि क्या करता है, जेरी को क्या लिखता है, मेल लिखता है कि जल्दी आ जाओ, बोर हो रहा हूं मैं बहुत ज्यादा। ऐसे आप चाहें तो रिलेट कर सकते हैं। आई होप आपको सारी चीजें अच्छे समझ में आई होंगी। कोई भी डाउट है कॉल या मैसेज करके पूछ सकते हैं, और ज्यादा से ज्यादा लोग को शेयर जरूर करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।